हेलो बच्चों वेलकम टू माय चैनल आज भी हम करेंगे MATHS की दो Word Problems जो कि addition के ऊपर बेस्ड हैं। ठीक है? तो पहले हम देखते हैं क्या पूछा है हमसे वर्ड प्रॉब्लम में। The number of children who entered Fantasy Land Park on Saturday was 2232. On Sunday was 3567 and on Monday was 1125. How many children entered the park on all these days? First three sentences में तो हमें इंफॉर्मेशन दी है। The number of children children माने बच्चे, बच्चों के नंबर हमें बताए हैं। Who entered Fantasy Land Park जो कि फैंटेसी लैंड पार्क में जाते हैं। थ्री डेज में सैटरडे संडे एंड मंडे तो Saturday on Saturday was 2232 Fantasy Land में सैटरडे को जाने वाले बच्चों का नंबर था 2232 संडे को जाने वाले बच्चों का नंबर था 3567 एंड ऑन मंडे मंडे को जो नंबर था वो था 1125 इसका मतलब क्या हुआ कि एक फैंटेसी लैंड पार्क में तीन दिनों में जितने बच्चे गए उनके नंबर हमें बताए हैं। संडे को 2232 सॉरी सैटरडे को, संडे को 3567 एंड मंडे को 100 1125 नाउ क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है? How many children entered the park on all these days कि इन तीनों दिन में मिलाकर ऑन ऑल दीज डेज मतलब इन तीनों दिन में मिलाकर कितने बच्चों ने फैंटेसी पार्क में एंटर किया? कितने बच्चे फैंटेसी पार्क गए? तो उसके लिए हम क्या करेंगे? जो तीनों दिन के नंबर्स हमें दिए हुए हैं, उनको हम ऐड करेंगे। ठीक है? तो वर्ड प्रॉब्लम है, इसलिए स्टेटमेंट के साथ हम इसको सॉल्व करेंगे। Number of children entered on Saturday is equal to 2232. Number of children entered on Sunday 3567 and number of children entered on Monday is equal to 1125. ठीक है, now therefore number of children entered the park on all three days is equal to, जो भी ये तीनों नंबर हैं इनको हम ऐड कर लेंगे। 2232 plus 3567 plus 1125। ठीक है, तो इसके लिए हम इधर रफ कॉलम में इनको ऐड करेंगे। 2 2 3 2 3 5 6 7 1 1 2 5, 5 and 2 7 and 7 14 का 4, carry 1, 3 and 1 4 and 6 10, 10 plus 2 12, carry 1, 5 plus 1 6 plus 2 8 plus 1 9 and 2 plus 3 5 plus 1 6. It means कितने बच्चे गए टोटल? 6924। आंसर लिखेंगे इसका 6924 children were entered the park on all three days. ठीक है, तो ये प्रॉपर वे है एक वर्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। जो पहले हमें इंफॉर्मेशन दी होती है पहले हम उसको नोट करते हैं, फिर जो हमें फाइंड आउट करना है हम उसको लिखते हैं, उसको सॉल्व करते हैं और फाइनली उसका आंसर लिखते हैं। ठीक है, एक और वर्ड प्रॉब्लम करेंगे हम। Columbus discovered America in 1492. It was 477 years later that man first set foot on the moon. Which year was that? Columbus ने जो है इंडिया, सॉरी अमेरिका को डिस्कवर किया था 1492। जैसे अभी 2022 चल रहा है, ऐसे ही 1492 में कोलंबस ने अमेरिका को डिस्कवर किया था। ठीक है, तो it was 477 years later then that man first set foot on the moon.
इसके 477 इयर्स के बाद मैन जो है फ़र्स्ट टाइम मून पर गया था, या जो इंसान था उसने मून पर फ़र्स्ट टाइम कदम रखा था, है ना। विच ईयर वॉज दैट, तो वो कौन सा ईयर था। तो इसमें हमें एक हिंट दी हुई है कि कोलंबस ने अमेरिका को 1492 जो ईयर था उसमें डिस्कवर किया था और उसके 477 ईयर्स के बाद, 477 सालों के बाद जो इंसान था वो पहली बार चाँद पर उतरा था। तो हमें पूछा क्या है, विच वॉज दैट ईयर, कि वो कौन सा साल था जिस साल जो इंसान है वो चाँद पर पहली बार उतरा था। हिंट के लिए हमें अमेरिका किस साल डिस्कवर हुआ ये बताया है और उसके कितने साल बाद चाँद वाला ये हुआ है, चाँद जो पर जो है इंसान पहुँचा है वो बताया है। तो हमें वो ईयर फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो ये वाली डेट है, ये वाला ईयर है जिसमें अमेरिका को डिस्कवर किया था, उसमें हम इन 477 ईयर्स को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो हमें मालूम चल जाएगा कि कौन से ईयर में जो मैन है वो फर्स्ट टाइम मून पर उतरा था, ठीक है। Columbus discovered America in 1492, okay, and man first set foot on the moon 477 years later. ये दो इन्फॉर्मेशन हमें दी हुई हैं। इसके बेसिस पे अब हम निकालेंगे वो कौन सा साल था। Therefore the year was 1492 plus 477, ठीक है। इसके लिए हम इसको यहाँ ऐड करते हैं, 1492 477, 7 and 2 9, 9 and 7 16 का 6, कैरी 1, 4 and 4 8 and 1 9 and 1 का 1। सो कौन सा ईयर था वो, 1969, ठीक है। अब इसका आंसर लिखेंगे हम, man First set foot on the moon in 1969 ठीक है? तो वर्ड प्रॉब्लम जब भी हम करेंगे, सबसे पहले उसको समझेंगे कि उसमें हमें क्या क्या बताया है। उसके बाद हम ध्यान से देखेंगे कि हमसे क्या पूछा है। फिर हम उस, जो पूछा है हमसे क्वेश्चन, उसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, उसको करेंगे। ठीक है? तो और भी प्रैक्टिस के लिए हम आगे वर्ड प्रॉब्लम में और भी लेकर आऊँगी। तब तक आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए, अपना ध्यान रखिए। Bye bye.